नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ सुमित चौधरी। लगातार सुदर्शन न्यूज की ममता को इंसाफ दिलाने की मुहिम चल रही है। दिल्ली से सटे गाजियाबाद में एक महिला अपने ससुराल वालों के खिलाफ संघर्ष कर रही है। ममता नाम की यह महिला अपने पांच महीने के मासूम बच्चे के साथ पति के घर के बाहर धरने पर बैठी थी। ससुराल वालों ने उसे घर से निकाल दिया और महिला के बार-बार गुहार लगाने के बावजूद घर में घुसने नहीं दे रहे हैं। सुदर्शन न्यूज ने जब इस मामले की पड़ताल की तो हम हैरान रह गए। ससुराल वालों ने ममता को घर में घुसने न देने के लिए पुलिस की मदद ले रखी है। यही कारण है कि ससुराल वालों की हर साजिश में पुलिस शामिल है। मोदीनगर पुलिस ने अपना हक मांग रही महिला को पहले जबरन अस्पताल भिजवाया और बाद में झूठा आरोप लगाकर जेल भेज दिया। सवाल यह है कि क्या ममता को वही पुलिस इंसाफ दिलवा पाएगी जिसके लिए वो दर बदर की ठोकरें खा रही है? सवाल यह भी है कि वो तमाम संस्थाएँ जो समाज की ठेकेदार बनती हैं, महिलाओं को इंसाफ दिलाने की बात करती हैं, वो तमाम संस्थाएँ कहां हैं? इसी मसले को लेकर हम एक बार फिर से आपके सामने आए हैं, लेकिन सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं और समझाते हैं कि पूरा मसला क्या है।
अपने ही घर का दरवाजा खटखटाती इस महिला के लिए ससुराल के दरवाजे बंद हो चुके हैं। अब ये मासूम बच्चे को लेकर दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर है। लालच, अपमान, वेदना और समाज की हद दर्जे की उपेक्षा की ये दास्तान दिल्ली से सटे गाजियाबाद के मुरादनगर इलाके की है। इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खाती एक ऐसी महिला की जिसे सुनने वाला कोई नहीं है। जब आप इसकी दुखभरी दास्तान सुनेंगे तो आपकी रूह तक कांप जाएगी। आप अपने आप को सुबकने से रोक नहीं पाएँगे। आपका दिल दहल जाएगा। आपको समाज की घिनौनी रिवायतों से नफरत होने लगेगी। शादी जैसे पवित्र बंधन से आपका विश्वास उठ जाएगा। आपको अपने आप पर शर्म आने लगेगी, क्योंकि जब आप अपने आप को इस महिला की मदद करने से असहाय महसूस करेंगे। चलिए हम आपको बताते हैं कि पूरी कहानी क्या है। ये है ममता, जो कि पेशे से एक शिक्षिका है, लेकिन इंसाफ के लिए अपने पांच महीने के दूध मुए बच्चे के साथ अपने ससुराल के बाहर गेट पर बैठी हैं।
उसका आरोप है कि दहेज की लालच में पिछले साल उसके ससुराल वालों ने उसे घर से उस वक्त धक्के मारकर बाहर निकाल दिया जब वो चार महीने की गर्भवती थी। ममता की शादी 14 फरवरी 2013 को गंगोल दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ लिमिटेड परतापुर मेरठ में मैनेजर सुनील कुमार के साथ हुई थी। उसका कहना है कि विवाह में उसके परिवार वालों ने दहेज का सारा सामान दिया था, जिसमें जरूरत के सारे सामान के साथ शेवरोलेट बीट गाड़ी तक दी थी।
मैम वैसे तो सारी चीज़ें दी गई थी जिसमें सेवरले बीट गाड़ी भी दी गई थी, बहुत अच्छी शादी की गई थी।
लेकिन शादी के कुछ ही दिनों बाद उनकी मांग और भी बढ़ती चली गई, जिसके बाद नौबत ये आ गई कि ममता को दहेज के लिए मारा पीटा जाने लगा। और एक दिन ऐसा आया कि 8 अगस्त 2013 को ममता को घर से धक्के मारकर बाहर निकाल दिया गया, जब वो पेट से थी। उसके बाद मायके में जाकर ममता ने बेटे को जन्म दिया, लेकिन ममता का कहना है कि बच्चे को उसके ससुराल में से कोई भी एक बार भी देखने तक नहीं आया। उस दिन के बाद से ममता अपने पाँच महीने के बच्चे के साथ कभी अपनी बूढ़ी माँ के पास तो कभी बहन के पास तो कभी किसी रिश्तेदार के पास रहकर दिन काट रही है। ममता का कहना है कि ससुराल वालों की तरफ से निकाले जाने के बाद उसने कोर्ट में भी दहेज का मुकदमा दर्ज कराया ताकि उसे दहेज के लिए तंग ना किया जाए और उसके बच्चे को अपनाया जाए। उसका कहना है कि अपने ससुराल वापस जाने के लिए कि अब तक वो पुलिस और कोर्ट के कितने ही चक्कर लगा चुकी है, लेकिन उसकी गुहार सुनने वाला कोई नहीं है। इस वक्त दोपहर के डेढ़ बज चुके हैं और ममता अपने पाँच महीने के बच्चे के साथ अभी तक सड़क पर बैठी है अपने ससुराल के बाहर, लेकिन अभी तक उसे न्याय नहीं मिला है, ना ही पुलिस से ना ही उसके ससुराल वालों से। कोई भी उसकी गुहार सुनने के लिए तैयार नहीं है। हमने पुलिस से भी बातचीत की, फ़ोन पर बात की, लेकिन फ़ोन पर भी पुलिस ने साफ तौर पर बात करने से मना कर दिया। और इस वक्त मैं मुरादनगर थाने के बाहर खड़ी हूँ। अंदर थाने में जाकर भी मैंने एसओ से बात करने की कोशिश की कि इस मामले पर आप कोई ना कोई कड़ी कार्रवाई करें, कोई फैसला लें, उसको पीड़िता को न्याय दिया जाए, उसके घर पर छोड़ा जाए, लेकिन उन्होंने भी साफ तौर पर कैमरे के आगे बात करने से मना कर दिया है। इससे साफ यही लग रहा है कि कहीं ना कहीं प्रशासन भी उस पीड़ित महिला का साथ देने के लिए तैयार नहीं है।
और अगर दूसरे पक्ष की बात आ, सुनी जाए तो उसके ससुराल वाले भी कोई भी बात करने को तैयार नहीं है, जबकि हमने उनसे भी काफ़ी बातचीत करने की कोशिश की तो कहीं ना कहीं ये प्रशासन पर ही सवालिया निशान खड़ा होता है कि एक औरत जिसके घर पर आ, उसकी एक बूढ़ी सत्तर साल की माँ है, उसके पिता नहीं है, उसके साथ अब कोई खड़े होने को तैयार नहीं है, अपने पाँच महीने के बच्चे के साथ वो दर दर की ठोकरें खा रही है, लेकिन उसका कोई भी साथ देने को तैयार नहीं है। और वो पूरे देश से, पूरी जनता से, औरतों से खासतौर पर अपनी मदद के लिए गुहार लगा रही है। कैमरामैन रोहित के साथ मनु लखोत्रा, सुदर्शन न्यूज, गाजियाबाद।
ममता ने कोई भी दर ऐसा नहीं छोड़ा है जहाँ जाकर उसने मदद ना मांगी हो, लेकिन उसके ससुराल वाले पिघलने को तैयार नहीं है। पुलिस से मदद मांग चुकी है ममता, लेकिन तमाम दरवाजों से निराश लौटने के बाद जब ममता ने सुदर्शन न्यूज का दर पकड़ा तो सुदर्शन न्यूज ने बाकायदा ममता की बात सुनी और उसे साथ साथ दिलासा दिया। और मौके पर हमारी इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टर मनु लखोत्रा ने पहुंचकर जायजा लिया कि आखिर पूरा मसला क्या है और क्यों उसके परिवार वाले उसके साथ इस तरीके का सलूक कर रहे हैं। लेकिन परिवार वालों ने हमारे इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टर मनु लखोत्रा से भी बातचीत नहीं की। घर वाले घर के बाहर आने को तैयार नहीं थे। छत से ममता की जो सास है वो झांक रही थी और कुछ भी बोलने से उन्होंने इस पर साफ इनकार कर दिया। ममता अनशन पर बैठी थी, तबीयत खराब हो रही थी, पुलिस उसकी तरफ देखने को तैयार नहीं थी, लेकिन अचानक ममता को अस्पताल ले जाया जाता है। हवाला दिया जाता है कि ममता की तबीयत खराब है। ममता को उसके बाद डिस्चार्ज कर दिया जाता है और अब उस पर यह आरोप लगाया गया है कि ममता ने घर पर पत्थरबाजी की, अपने ससुराल वालों पर पत्थर फेंके और इसीलिए अब उसे डासना जेल भेज दिया गया है। लेकिन सवाल यह है कि इससे पहले पीड़िता ने इस बात की आशंका सुदर्शन न्यूज के सामने जाहिर कर दी थी। उसने कहा था कि मेरे ससुराल वाले मुझे जेल भेज सकते हैं। पुलिस से जब हमारी बातचीत हुई, पुलिस के अधिकारियों ने भी यही कहा था कि हम उस महिला को जेल भेज देंगे, सुनवाएंगे हम आपको। लेकिन सबसे पहले हम आपको दिखाना चाहते हैं, लगातार सुदर्शन न्यूज इस मुहिम को लेकर आगे बढ़ रहा है। कल क्या कुछ हुआ था इस पेशकश में देखिए, इस रिपोर्ट के जरिए देखिए कल हमने इस मुहिम को किस तरीके से उठाया था।
अपने ही घर का दरवाजा खटखटाती इस महिला के लिए ससुराल के दरवाजे बंद हो चुके हैं। अब ये मासूम बच्चे को लेकर दर दर की ठोकरें खाने।
राजीव कुमार शर्मा जी, आप पूरा जो ये केस है पूरा ट्रैक कर रहे हैं, आप उनकी तरफ से खुद जो है पूरी लड़ाई लड़ रहे हैं, आखिर पूरा मामला क्या था शुरुआत से अगर आप, आप, आप हमारे दर्शकों को समझा सकें।
दरअसल मुझे कल जानकारी मिली थी सुदर्शन न्यूज के माध्यम से कि गाजियाबाद के मुरादनगर थाना क्षेत्र में एक पीड़ित महिला है ममता, और उसका उसने जो है अपने परिवार वालों के खिलाफ दहेज उत्पीड़न का मामला दर्ज करा था, क्योंकि ससुराल वाले मारपीट करते थे और उसका उत्पीड़न करते थे।
राजदेवी जी, जिस तरीके से यहाँ पर राजीव कुमार जी बात बता रहे हैं, उनकी बातचीत आपसे हुई थी, आप लोगों की तरफ से क्या एक्शन लिया गया है इस पूरे मसले को लेकर?
हम आपको बता रहे हैं ना, आप हमें मौका देंगे बोलने का या नहीं देंगे? हमारे पास कोई आवेदन नहीं है उस महिला का, उनका कोर्ट में केस चल रहा है।
जी।
ये जो मकान है, इस मकान का उसके सास के नाम पर मकान है और वो कोर्ट में केस चल रहा है।
हम्म।
पहले इनका दहेज उत्पीड़न का मामला कभी पहले हुआ था, उसमें इसका पति जेल काट कर आया है, जमानत पर घर है।
हम्म। तो राजदेवी चौधरी जो राज्य महिला आयोग की जो सदस्य हैं, उनका आप साफ तौर पर कहना सुन रहे थे कि हमें कोई संज्ञान नहीं दिया गया है और इसलिए हमने कोई जांच पड़ताल इस पर नहीं की है। कल जिस तरीके का उनका एटीट्यूड था वो आप सुन सकते थे बाकायदा, और यही हमने आपके सामने रखने की कोशिश की है। राजीव शर्मा जी जो लगातार मानव अधिकार के कार्यकर्ता हैं, लगातार इस पूरे को, केस को ट्रैक कर रहे हैं, हमारे साथ आज फिर से मौजूद हैं। शुक्रिया राजीव जी हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ने के लिए। ज़ाहिर है आज का जो कल का पूरा मसला था वो आपने हमें बताया था और इस मुहिम को हम लगातार आगे बढ़ा भी रहे हैं, लेकिन कल क्या हुआ राजीव जी, जिस तरीके से बात ये सामने आई है कि जेल भेज दिया गया है महिला को?
मेरे संज्ञान में आज फिर मुझे सूचना मिली है। कल से मैं पल पल की निगरानी भी रख रहा था इसकी, कल भी मुझे पता लगा था और आपके चैनल के माध्यम से भी पता लगा था कि गाजियाबाद के एसपी ग्रामीण हैं जगदीश शर्मा जी, उन्होंने जो भी बताया कि इस महिला को तो हम जो है जेल भेजेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
और आज भी मैं जो क्षेत्रीय रिपोर्टर हैं वहाँ मीडिया के माध्यम से और लोगों के माध्यम से जानकारी कर रहा था भाई उस महिला का क्या हुआ जो कल पुलिस ने हॉस्पिटल में एडमिट कराई थी।
हम्म।
मुझे आज साढ़े चार बजे पता लगा कि भाई साहब आपने अमर उजाला अखबार नहीं पढ़ा, उस महिला को तो कल पुलिस ने जेल भेज दिया।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा भाई जेल किस मामले में भेज दिया? वो तो पुलिस वाले कह रहे थे कि उसका ट्रीटमेंट चल रहा है जिला चिकित्सालय में। बोले कल वो जो है छूट वहाँ से आ गई थी जिला चिकित्सालय से और वो फिर अपने घर वहाँ धरने पर गई थी ससुराल के वहाँ।
हम्म।
और ससुराल वालों का आरोप यह है कि उसने महिला ने जो है घर पर पत्थरबाजी शुरू की, ससुराल वालों ने पुलिस बुलाई, पुलिस आई और महिला को जो है गिरफ्तार करके एसडीएम मोदीनगर के समक्ष पेश किया गया और एसडीएम मोदीनगर ने जो है उसको चार माह के बच्चे के साथ जेल भेज दिया। मुझे जो है शाम को पूरे प्रकरण की जानकारी मिली करीब साढ़े चार बजे। उसके बाद मैंने देखा और इसमें जो है कल आ, कल मैंने माननीय मेनका Gandhi जी हैं, महिला एवं बाल विकास मंत्री, उनको भी चिट्ठी लिखी है।
हम्म।
आज उनका मेल आईडी मैंने अवेलेबल कराया है किसी से, मैं उनको मेल पे भी पूरी डिटेल भेजूंगा।
हम्म।
और कल मैंने राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में जो उत्तर प्रदेश के संबंधित मामलों को देखते हैं उनसे मिल करके कल तत्काल मामला दर्ज कराने का आदेश किया था और संबंधित विभाग को नोटिस जारी करके पूर्ण रिपोर्ट।
हम्म। बिल्कुल, और यहाँ पर SudarshanNews की तरफ से लगातार यही कोशिश की गई और तमाम वो संस्थाएं, पुलिस अधिकारी, हमसे हमने सबसे बात करने की कोशिश की, लेकिन कल किसी भी पुलिस अधिकारी ने हमसे बातचीत नहीं की। आज भी हम यही कोशिश कर रहे हैं उनसे हमारा संपर्क हो और वो जवाब दें कि आखिर पुलिस ने उस महिला के खिलाफ इतना सख्त कदम क्यों उठाया और जिस तरीके से लगातार हम इसे साजिश बता रहे हैं उसका कारण क्या है, वो भी हम आपको बताएंगे। आखिर पुलिस की तरफ से लगातार यही कहा जा रहा था कि हम उस महिला को जेल भेजेंगे और पुलिस ने आखिर में वही किया। उस महिला को अस्पताल से निकाल, निकल जाने के बाद जब वो महिला ससुराल के सामने पहुंचती है, अपने वहां रहना चाहती है, पुलिस ने उसे वहां भी नहीं टिकने दिया। परिवार वालों के एक बार फोन करने पर पुलिस वहां पहुंच जाती है, लेकिन महिला लगातार गुहार लगाती है, बार-बार पुलिस की मिन्नतें करती है, बार-बार गुहार लगाकर कहती है कि मुझे एक बार शरण दे दीजिए इस घर में, मेरे बच्चे की खातिर दे दीजिए। लेकिन परिवार वालों के साथ-साथ पुलिस का कोई अधिकारी उसकी बात सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसके उलट अगर उसके परिवार वालों की तरफ से, ससुराल वालों की तरफ से एक फोन कर दिया जाता है तो पुलिस बिना सोचे समझे उस महिला को जेल भेज देती है। डासना जेल में इस वक्त वो महिला बंद है, कोई भी उसकी गुहार सुनने को तैयार नहीं है। और सवाल यह है कि आखिर ऐसा कौन सा लॉ एंड ऑर्डर का यहां पर हवाला दिया जा रहा है। पुलिस का कहना है कि महिला लॉ एंड ऑर्डर खराब कर रही थी। उत्तर प्रदेश पुलिस अगर इस तरीके की बात करती है तो समझा जा सकता है कि कौन सा लॉ एंड ऑर्डर इस वक्त उत्तर प्रदेश में मेंटेन किया जा रहा है। वही असंवेदनशील पुलिस जो लगातार पुलिस महिलाओं पर लाठियां भांजती हुई आपको अक्सर मीडिया की तस्वीरों में नजर आ जाती है, वही पुलिस आज ये हवाला दे रही है कि एक महिला जो अपने बच्चे के लिए अपने ससुराल वालों से जगह मांग रही है, अपने बच्चे के भविष्य के लिए तमाम तकलीफों को नजरअंदाज करते हुए उस घर में रहने को तैयार है जो उसके लिए खतरा पैदा कर सकते हैं, लेकिन वही पुलिस इस बात का हवाला दे रही है कि लॉ एंड ऑर्डर खराब हो जाएगा अगर वो महिला वहां पर रहती है और उसे उसके बच्चे के साथ जेल भेज दिया जाता है। आखिर, आखिर ये कौन सा इंसाफ है, ये कौन सा न्याय है जो महिला को इंसाफ मांगने पर जेल दे दी गई है। सु-, सुदर्शन न्यूज लगातार इसी सवाल को जानना चाहता है उन तमाम संस्थाओं से, उन तमाम लोगों से, उन तमाम अधिकारियों से जो ये कहते हैं कि वो महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं। आइए हम आपको सुनाते हैं कि आखिर ने पुलिस ने जब कल सुदर्शन न्यूज के रिपोर्टर्स ने उनसे बातचीत की, क्या कुछ कहा था।
हाँ जी, एसपी देहात जगदीश शर्मा जी बोल रहे हैं? हाँ जी, नमस्कार सर, मैं मनु लखोत्रा सुदर्शन न्यूज़ से बोल रही हूँ।
हाँ बोल रहा हूँ। हाँ जी।
जी सर, इधर मुरादनगर का एक मामला है, अ, ममता अ, नाम की एक अ, लेडी हैं, उनका सर एक मामला है, तो उस सिलसिले में मैंने सर आपसे बातचीत करनी थी। और क्योंकि सर वो आई थी चैनल में मदद मांगने के लिए और उसके बाद वो धरने पर बैठी, उसका कहना है कि उसके ससुराल वाले उसको रख नहीं रहे हैं घर पर, तो वो धरने पर बैठी थी।
हम्म, हाँ जी।
लेकिन सर मैं हम मौके पर भी गए थे तो उसे अगले दिन से सर उसका फ़ोन भी स्विच ऑफ जा रहा है, कुछ बातचीत नहीं हो पा रही है। और क्योंकि इस सिलसिले में सर मैं जो मुरादनगर के जो एसओ हैं, थाने के एसओ आरपी शर्मा जी, मैं उनसे मिलने गई थी, तभी भी उन्होंने कोई भी बात करने से इनकार कर दिया था। फिर जो, जो महिला थाना की जो है एसओ अक्षया चौधरी जी, मैंने उनसे भी बातचीत की, उन्होंने भी सर कोई भी रिप्लाई नहीं दिया। लेकिन मुझे पता चला कि 28 की रात को वो लड़की, वो 28 की या 29 की रात को सर लेडी की तबीयत ख़राब हो गई थी, तो ये जो महिला जो थाना थाने की एसओ हैं वो और आरपी शर्मा जी, ये सब सर उसको हॉस्पिटल में लेके गए थे। लेकिन उसके बाद सर, उसके बाद से ही वो लेडी का जो नंबर स्विच ऑफ जा रहा है, उसके बारे में कोई जानकारी नहीं, क्योंकि मेरे पास उसका सिर्फ एक नंबर है, कोई जानकारी नहीं मिल पा रही है वो कहाँ है कहाँ नहीं। इस बारे में अगर मैं एसओ साहब से बात कर रही हूँ, आरपी आरपी शर्मा जी से, वो भी सर कोई जवाब नहीं दे रहे हैं, कुछ भी रिप्लाई नहीं दे रहे हैं, और अक्षया चौधरी जी भी रिप्लाई नहीं दे रहे हैं। तो सर इस बारे में मुझे आपके कोई जानकारी हो तो मुझे प्लीज़ सर हेल्प कीजिए।
उसको उससे महिला आयोग की महिला ने बात किया, राजदेवी ने, राजदेवी चौधरी ने, चौधरी ने बात किया, एनजीओ ने कई महिलाओं ने बात किया, जो काउंसलिंग कराती हैं पुलिस विभाग में, उसमें परिवार परामर्श केंद्र में उन्होंने बात किया, महिला एसओ ने बात किया, मजिस्ट्रेट ने बात किया, आसपास की कम से कम बीस महिलाओं ने बात किया।
अच्छा जी, हाँ जी। अच्छा। अच्छा। जी जी। जी जी। अच्छा।
ठीक है, उसके बाद में उसको कुछ समझ में नहीं आया, तबीयत खराब होने लगी तो डीएम साहब को बताया, सीएमओ को बताया, डॉक्टर आया, उसने कहा कि तबीयत खराब है, इसको हॉस्पिटल नहीं ले जाओगे तो दिक्कत होगी।
अच्छा। अच्छा।
एसडीएम वहीं मौजूद था, हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया।
जी जी जी।
हॉस्पिटल में फिर उसने लड़ाई लड़ी, लड़ने के बाद वहाँ पे डॉक्टर से लड़के उसके बाद डिस्चार्ज हुई।
अच्छा।
डिस्चार्ज होने के बाद में फिर वहीं पहुंच गई है। वहीं पहुंच गई तो फिर एसडीएम ने निर्णय लिया है कि अगर कोई जमानत कराए तो कराए, नहीं तो जेल भेजेंगे।
अच्छा अच्छा।
ठीक है, हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
ठीक है, ठीक है।
अच्छा अच्छा। ओके।
आप एसडीएम मोदी नगर के यहाँ बात कर सकती हैं, वो वारंट बनवाएंगे और उसके बाद ये जेल भेजेंगे।
अच्छा अच्छा।
तो हालत इस वक्त ये है कि शिक्षिका जो प्रोफेशन से है, ममता जो है, उन्हें जेल भेज दिया गया है। हमारी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर मनु लखोत्रा मेरे साथ जुड़ चुकी है। मनु, आखिर ये कौन सा इंसाफ पुलिस का है कि एक महिला जो न्याय मांग रही थी उसे जेल दे दिया गया है?
जी आ, बिल्कुल आ, सुमित, ये तो सुनकर मुझे भी इतना बुरा लग रहा है, मैं आपको बता नहीं सकती, क्योंकि वो अकेली पड़ चुकी है, उसके साथ कोई भी नहीं है, ना ही उसके पिता है, उसके भाई ने भी उसे घर से निकाल दिया है, क्योंकि उसके ससुराल वाले उसके भाई के खिलाफ भी शिकायतें करते थे पुलिस में। तो अब वो अकेली हो चुकी है और उसके साथ इतना बड़ा अन्याय हो रहा है। ये तो अब देश की जनता को, समाज को सामने आना चाहिए कि इस तरह से एक अबला पर एक तरह से इतना बड़ा ये पुलिस अन्याय कर रही है। तो सुमित, उस दिन मैंने जैसे कि अभी अपने फोन पर भी बात सुनी, मैं खुद मौके पर भी गई थी, मैं थाने भी गई थी, हर हर तरफ से मेरी पूरी कोशिश रही कि शायद कोई तो किसी का तो दिल पिघल जाए, महिला की सपोर्ट में आए। आस पड़ोस के लोगों से भी मैंने बात की, कोई भी डर के मारे सामने नहीं आया, क्योंकि जो ससुराल पक्ष है वो बहुत ही मतलब कि अमीर पक्ष है, मतलब काफी पैसे वाली पार्टी है, यानी कि समझ सकते हैं, तो उनसे डरते भी हैं लोग, एक रुतबा भी है उनका वहां पर। तो वो महिला की वहां पर कोई भी सुनने वाला ही नहीं है। वो पूरा दिन वहाँ पे धूप पे बैठी रही है अपने छोटे से बच्चे के साथ। यानी कि अब ये जो पुलिस ने जो कदम उठाया है, अब अब इसमें मुझे तो लग रहा है, मुझे इस पर तो शर्म आनी चाहिए, क्योंकि।
बिल्कुल, जिस तरीके से पुलिस का इसमें रवैया रहा है, वही पुलिस ये दावे कर रही है कि लॉ एंड ऑर्डर जो है महिला खराब कर रही थी, इसलिए उसको जेल भेज दिया गया है। लगातार सुदर्शन न्यूज इस मुहिम को आगे बढ़ा रहा है। दो दिन से लगातार हम इस स्टोरी को कवर कर रहे हैं। ममता को इंसाफ दिलवाना चाहता है सुदर्शन न्यूज। आप भी कॉल करके अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, आखिर किस तरीके से इंसाफ दिलवाना जाना दिलवाया जाना चाहिए और क्या आप लोग संतुष्ट हैं उन तमाम संस्थाओं से, पुलिस के रवैये से? आखिर ममता को क्यों भेज दिया गया है जेल? क्या यह रवैया पुलिस का सही है? आप अपनी राय हम तक पहुंचाइए, हमारा नंबर लगातार TV स्क्रीन पर चल रहा है। वही आज हमने एक बार फिर से राजदेवी चौधरी, जो राज्य महिला आयोग की सदस्य हैं, उनसे संपर्क करने की कोशिश की है, लेकिन आज वो किसी भी तरीके से फोन पर हमसे बात करने के लिए तैयार नहीं है। कल हमने उनसे बात जरूर की थी, लेकिन उनकी उनकी प्रतिक्रिया आप लोगों को सुनवाई थी। वो बिल्कुल किसी भी तरीके से महिला का साथ देने के लिए तैयार नहीं है। और कल जिस तरीके से वो फोन पर आई, उन्होंने जिस लहजे में बात की, उसके बावजूद भी उन्होंने ममता से कोई संपर्क नहीं किया है। इसके उलट ममता को आज जेल भेज दिया गया है। यह कौन सा न्याय है? इसी पर हम आप लोगों की राय जानना चाहते हैं। नंबर लगातार TV स्क्रीन पर चल रहे हैं, आप अपनी राय सुदर्शन न्यूज के सामने रख सकते हैं और बता सकते हैं कि क्या सुदर, सुदर्शन न्यूज की इस मुहिम के तहत क्या पुलिस का यह रवैया उस महिला के लिए ठीक है? क्या इसी तरीके से न्याय दिया जाता है एक महिला को? तमाम वो संस्थाएं जो लगातार ये बात करती हैं कि महिलाओं के सशक्तिकरण की बात होनी चाहिए, महिलाओं को न्याय मिलना चाहिए, हाई प्रोफाइल केस में तमाम संस्थाओं के अधिकारी सामने आकर बात करते हैं, तो आखिर इस केस में ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? क्यों महिला ममता को और उसके बच्चे को यहां इंसाफ नहीं दिया जा रहा है? राजीव जी, आपसे जानना चाहूंगा, पुलिस की यह पूरी संलिप्तता, पुलिस का यह रवैया क्या जाहिर कर रहा है?
देखिए, पुलिस का रवैया ये जाहिर कर रहा है, जैसा आज मैंने कई समाचार पत्रों की रिपोर्ट में भी पढ़ा है कि परसों जो है उस महिला की तबीयत खराब होने का हवाला दे करके पुलिस ने उठाने का एक बहाना ढूंढा था कि यहाँ से उठाया जाए, कहीं ना कहीं कुछ अधिकारियों की संलिप्तता भी है परिवार के साथ जो दोषी लोग हैं।
हम्म। हम्म।
और मुद्दा ये है कि जिन लोगों को घर में होना चाहिए था वो तो जेल में है, और जिन्हें जेल में होना चाहिए था वो पुलिस की संलिप्तता के कारण बेल मिल गई, वो घर में जो है निवास कर रहे हैं, आराम से ठाट ले रहे हैं। मुद्दा इस बात का है कि आज जो है एसडीएम मोदी नगर ने लॉ एंड ऑर्डर का हवाला देकर के महिला को जेल भेज दिया, पुलिस ने गिरफ्तारी करी।
हम्म।
जो है संविधान ये कहता है, माननीय न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय ये कहते हैं कि किसी भी नाबालिग को जेल नहीं भेजा जाएगा अट्ठारह साल से कम उम्र के को, सोलह साल से। यहाँ तो चार महीने का बच्चा भी जेल गया है।
हम्म।
आखिर कहाँ संवैधानिक संस्थाएं हैं, कहाँ एमपी एमएलए हैं, कहाँ संबंधित अथॉरिटी है, कहाँ गाजियाबाद में मैं मैं सुदर्शन न्यूज के माध्यम से एक चीज़ की अपील और करना चाहूँगा कि आज माननीय मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी जो उत्तर प्रदेश के युवा मुख्यमंत्री हैं, उनका जन्मदिन सपाई मना रहे हैं, संबंधित अधिकारी मना रहे हैं, मुख्यमंत्री जी खुश हैं। और एक युवा महिला की युवा महिला की पीड़ा कहीं किसी को नजर नहीं आ रही है। और उसके बावजूद आखिर ये किस तरीके का लॉ एंड ऑर्डर खराब हो रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लॉ एंड ऑर्डर की मैं बात करूं, मैं बता दूं, लॉ एंड ऑर्डर इसी उत्तर प्रदेश सरकार में सहारनपुर के अंदर एक आरटीओ को समाजवादी पार्टी के नेता पीटते हैं और डर के मारे आरटीओ ट्रांसफर ले लेता है।
बिल्कुल, ये सबके सामने नजारे आ चुके हैं किस तरीके का लॉ एंड ऑर्डर सपा सरकार के कार्यकाल में।
न ग्रेटर नोएडा में समाजवादी पार्टी के नेता लॉ एंड ऑर्डर को खराब करते हैं।
जी बिल्कुल, सपा सरकार के राज्य राज्य उत्तर प्रदेश में इस वक्त उनके कार्यकाल में किस तरीके का law and order police maintain कर रही है, ये सबके सामने है।
तो।
किस तरीके के हालात महिलाओं के साथ, बदायूं का मामला हो या तमाम जिस फेहरिस्त है एक लंबी जिसकी यहां पर शायद बात अंतहीन तरीके से की जा सकती है, लेकिन सवाल यह है कि क्या उन तमाम महिलाओं के साथ, ममता के साथ भी यही यहां पर पुलिस का रवैया हो रहा है और महिला के साथ ये रवैया कितना ठीक है और क्या इसी तरीके से ममता को न्याय मिलेगा? एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे जानते हैं आखिर उनकी क्या राय है। जी कहिए, क्या कहना है आपको?
आपने बताया कि एक शिक्षिका विभाग की एक लेडीज अपने घर का दरवाजा खटखटा रही है, ससुराल पक्ष में जाना चाहती है।
जी।
चार महीने की गर्भवती थी, घर से निकाल दिया।
जी।
ठीक?
जी।
उसके बाद आज पांच महीने का बालक लेकर ससुराल में पहुंचती है।
हम्म।
इतने महीने बीच में कहाँ रही?
अपने ससुराल अप, हम्म।
अगर वो शिक्षिका है तो आपने ये नहीं बताया प्राइमरी विभाग की है, इंटर की है या डिग्री कॉलेज की है या सिविल कॉलेज की है।
शायद ये सुनिए जी, अग,
पहले तो पूरी बात बताओ, जनता को भ्रमित मत करो आप लोग।
हमने पूरी बात बताई।
ठीक।
आप अगर पूरी बात जानना चाहते हैं, आपने हमारा कल का शो अगर देखा हो तो आपको पूरी बात पता चल जाए। शिक्षिका हैं पहली बात, और दूसरी चीज इनका इस प्रोफेशन से कोई लेना देना नहीं है। केस है उनकी पर्सनल लाइफ का, हम उसी चीज को सामने रख रहे हैं। वो कहां शिक्षिका हैं, किस ओहदे पर हैं, इस चीज का इस चीज से कोई लेना देना नहीं है। हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि क्या इस तरीके से पुलिस का रवैया इस महिला के साथ ठीक है क्या। और रही बात उसके पांच महीने बाहर रहने की, तब तक उस महिला ने बाकायदा अपनी प्रतिक्रिया में इस बात को रखा है कि वो पांच महीने तक कहां थी। वो लगातार दरबदर की ठोकरें खा रही है, कभी अपने भाई के साथ, कभी अपनी बहन के साथ, कभी अपने और रिश्तेदारों के पास वो रह रही है। आइए हम आपको दिखाते हैं, हमारे दर्शक जानना चाहते हैं कि आखिर यह महिला कौन है और किस तरीके से रही है। इस रिपोर्ट के जरिए देखिए। यूपी की इंसाफ पसंद पुलिस का नमूना देखना हो तो मोदी नगर आ जाइए। यहाँ के राधेश्याम विहार में अपने पांच महीने के मासूम बच्चे के साथ अनशन पर बैठी ममता को जेल की काल कोठरी में डाल दिया गया है।
ममता का कसूर सिर्फ इतना है कि उसने पहुंच वाले ससुराल वालों के खिलाफ इंसाफ की लड़ाई करने की ठानी। वो किसी अबला नारी की तरह दुबक कर नहीं बैठ गई, बल्कि इंसाफ के लिए सड़कों पर उतर गई। ससुराल वालों ने ममता से दहेज मांगा, ममता पुलिस में गई, ससुराल वाले नाराज हो गए, गर्भावस्था की हालत में घर से निकाल दिया। ममता कई दिनों से ससुराल के बाहर अनशन पर बैठी थी, लेकिन मोदी नगर पुलिस ने उसे वहां भी नहीं रहने दिया। पहले रातों रात जबरन उठाकर अस्पताल भेजा और फिर ममता लौटकर ससुराल पहुंच गई तो पत्थर फेंकने का झूठा केस बनाकर जेल भिजवा दिया। ममता ने इसकी आशंका पहले ही जाहिर कर दी थी।
लोग आए मेरे सामने और पुलिस प्रशासन ने भी मुझे आश्वासन दिया था, क्योंकि 22 तारीख में धरने पर मैं बैठी थी। पाँच दिन का मुझे टाइम मतलब दिया गया है कि नहीं तो प्रशासन और पुलिस मुझे 28 तारीख में एंट्री दिलवा देगी। लेकिन ये मौखिक रूप से दिया गया है, लिखित मेरे पास कोई भी इसका सबूत नहीं है।
यानी कि 28 कौन सी तारीख?
वो पुलिस के पास 28 जून।
28 जून।
और अगर 28 जून में मुझे पुलिस एंट्री नहीं देती या मेरे घर में वो मुझे नहीं घुसने देते ससुराल में, तो मैं दोबारा धरने पर बैठूंगी। और मैं समाज से ये अपील करती हूँ कि माताएं, बहनें और समाज का वर्ग मेरे साथ आए और वो मुझे न्याय दिलाए।
अपनी गुहार लेकर ममता तीन दिन पहले सुदर्शन न्यूज के चेयरमैन Suresh Chavhanke जी के पास पहुंची थी। उन्होंने इंसाफ दिलाने में मदद का भरोसा दिया। सुदर्शन न्यूज की टीम ममता की लड़ाई में साथ देने ससुराल वालों के घर तक पहुंची, लेकिन घर के बाहर ताला लगाकर ससुराल वाले आराम से भीतर से सीसीटीवी में नजारा देख रहे थे, लेकिन कोई सामने नहीं आया। ममता की सास ममता की सास छत से झांक कर जरूर देख रही थी।
बच्चे को लेकर बैठी है ताकि उनको इंसाफ मिले, उनके ससुराल वाले उन्हें अंदर लेकर जाएं, उन्हें जगह दें, लेकिन उनके घर से कोई भी सुनने को, बात करने तक को तैयार नहीं है, जबकि सभी अंदर हैं। अभी अंदर बात भी हुई उनकी सासू माँ से, लेकिन कोई भी दरवाज़ा खोलने को तैयार नहीं है।
एक मासूम और अबला महिला के खिलाफ पूरा सिस्टम खड़ा हो गया। ममता के पति और ससुर रसूखदार लोग हैं, तो नेताओं के इशारों पर पूरी मोदी नगर पुलिस उसके खिलाफ खड़ी हो गई। राज्य महिला आयोग की सदस्य राजरानी पर भी ससुराल वालों के साथ मिलकर काम करने के आरोप हैं। सुदर्शन न्यूज ने अपने कार्यक्रम में राजरानी से बात की, लेकिन फिर भी वे महिला की मदद करने नहीं आई और अब ममता को मासूम बच्चे के साथ जेल भेज दिया गया।
ममता जी, आपका कहना है आपकी एसओ से बात हुई है तो हाँ।
मेरी ऐसे से नहीं, मेरी जो दरोगा जी हैं संजीव संजय कुमार यादव जी, उनसे मेरी बात हुई है। उन्होंने मतलब कहीं ना कहीं सेटिस्फाइड मुझे आंसर नहीं दिया, उन्होंने टाल दिया।
महिलाओं को इंसाफ दिलाने के लिए हर गली मोहल्ले में ढेरों संस्थाएं खुली हैं, लेकिन हैरानी की बात है कि सिस्टम के खिलाफ संघर्ष कर रही एक अबला और मासूम बच्चे की मां की मदद के लिए कोई आगे नहीं आ रहा है। कोई बात नहीं, सुदर्शन न्यूज ममता को इंसाफ दिलाने की लड़ाई लड़ता रहेगा। Bureau report, Sudarshan news.
तो सवाल यही है कि आखिर दरबदर ठोकर खाती ममता को किस तरीके से इंसाफ मिलेगा, और आज जिस तरीके से रवैया यहाँ का पुलिस का देखने को सामने आया है, क्या ये रवैया ठीक है? आप अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। एक कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं उनकी क्या राय है। नमस्कार, कहिए आपको क्या कहना है?
हेलो
जी बोलिए।
मैं भोपाल से ब्रजेश तिवारी बोल रहा हूँ।
जी ब्रजेश जी कहिए।
मैं ये बोल रहा हूँ, ये तो बहुत ही शर्मनाक घटना है। उत्तर प्रदेश में इतनी बड़ी बड़ी बातें अखिलेश जी करते हैं और इस तरह की एक महिला के साथ नाइंसाफी हो रही है। इसके लिए वहाँ के जिले के कलेक्टर और एसपी को तुरंत बर्खास्त बर्खास्त करना चाहिए, सस्पेंड करना चाहिए। वो क्यों एक्शन क्यों नहीं लेते हैं?
जी धन्यवाद। एक्शन लेना पुलिस ने ले लिया है और एक्शन ये लिया है कि उस महिला को ही जेल भेज दिया गया है जो लगातार महिला अपने लिए इंसाफ मांग रही थी, अपने बच्चे के लिए इंसाफ मांग रही थी और सिर्फ अपने बच्चे के लिए शरण मांग रही थी अपने ससुराल में। उस महिला के साथ पुलिस ने एक्शन लेते हुए जेल भेज दिया है। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। नमस्कार जी, कहिए क्या कहना है आपको?
हेलो।
जी बोलिए।
सर मैं अरुणेश राय बोल रहा हूँ कानपुर से।
जी अवनीश जी बोलिए।
सर ये ममता जी के केस में मैं ये चाहता हूँ कि पुलिस पहले तो इनके ससुराल वालों को उठा के जेल में डाले, ठीक है।
हम्म। अवनीश जी, सवाल यही है कि आखिर बार बार पुलिस जो है वो सिर्फ महिला पर ही अत्याचार कर रही है और अब तक पुलिस की तरफ से परिवार वालों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया है। जब सुदर्शन न्यूज ने पुलिस से बात करने की कोशिश की तो पुलिस की तरफ से यही रवैया आया कि हमने चार्जशीट दाखिल कर दी थी और जो तमाम परिवार वाले हैं उन्हें बेल मिल चुकी है, जो मसला है वो कोर्ट में है। इस वक्त स्थिति ये है। सवाल ये भी है कि चार्जशीट में ऐसी कौन सी चीजें लिखी गई थी जिसके कारण इतनी आसानी से छह महीने के अंदर ही तमाम मसले जो हैं चार्जशीट फाइल होने के बाद घर वालों को बेल मिल गई है और ममता के साथ अब यह दुर्व्यवहार क्यों किया जा रहा है? वही ममता जो लगातार पुलिस से गुहार लगाती है, उसके लिए पुलिस नहीं पहुंचती है, लेकिन परिवार वालों के एक बार फोन करने पर ममता को उठाकर जेल में डाल दिया जाता है। उस पर आरोप लगा दिए जाते हैं कि वह लॉ एंड ऑर्डर को खराब कर रही है और हवाला कौन देता है? वही उत्तर प्रदेश की पुलिस जिस पर लगातार सवाल उठते रहे हैं। वही उत्तर प्रदेश जहां पर लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति किसी से छिपी हुई नहीं है। वही उत्तर प्रदेश जहां पर महिलाओं के साथ जिस तरीके से दुर्व्यवहार होता है वो सबके सामने है और आज इस दुर्व्यवहार का शिकार हुई है ममता और दुर्व्यवहार ससुराल वालों के साथ साथ अब पुलिस भी कर रही है, जिसे जेल भेज दिया गया है उसके मासूम बच्चे के साथ। राजीव जी, ये स्थितियां आखिर क्यों बनी हैं? क्या परिवार वालों का दबाव भी है प्रशासन पर?
मैं बिल्कुल, परिवार वालों का जाहिर सीधा बात है दबाव है और संलिप्तता है। और अब ये कॉलर ने बताया कि जो महिला है इसके ससुराल वालों को जेल डाल देना चाहिए, मगर मेरी जो रिक्वेस्ट है संबंधित अधिकारियों से, माननीय मुख्यमंत्री महोदय से और संबंधित जो भी न्यायपालिका विधायिका हैं सभी से, कि परिवार वालों को तो जेल डाल ही देना चाहिए, उसके साथ साथ जो इस मामले में परिवार को सहयोग कर रहे हैं सबसे पहले उनको जेल जाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
सबसे पहले वो लोग जेल जाने चाहिए। काम महिला सुरक्षा की बात कर रहे हैं आप, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के नज़दीक रह करके गाजियाबाद में कई राष्ट्रीय लेवल के नेता गाजियाबाद में निवास करते हैं। माननीय जनरल वी के सिंह जी, जिनके ऊपर देश की पूरी देश की मिलिट्री की और पूरे देश की रक्षा की ज़िम्मेदारी थी, उनके संसदीय क्षेत्र में एक महिला की रक्षा नहीं हो रही, एक चार माह के बच्चे की रक्षा नहीं हो रही। माननीय राजनाथ जी जो पूर्व सांसद रहे हैं, गृह मंत्री हैं, आज हमारे देश के पूर्व संसदीय क्षेत्र आए हैं उनका, उन्होंने जानने की कोशिश नहीं की कि हमारे पूर्व संसदीय क्षेत्र में क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म।
मेरे तमाम भाजपा नेता वहाँ रह रहे हैं और महिला राष्ट्रीय अध्यक्ष है बहुजन समाज पार्टी की माननीय मायावती जी, बड़ी बातें करती हैं महिलाओं के उत्थान की, उन्होंने जानने की कोशिश नहीं की।
हम्म।
उनके तमाम नुमाइंदे जनपद गाजियाबाद में बड़े बड़े निवास कर रहे हैं।
जी।
और मुरादनगर थाने की मैं आपको बात बता दूं, मुरादनगर थाना तो शुरू से विवादों में रहा है। मुरादनगर थाने में तो एक चुनाव में जो है पिछले दो तीन साल की बात है, एक सात साल के बच्चे को गुंडा एक्ट लगा कर निरुद्ध कर दिया था कि इससे लॉ एंड ऑर्डर प्रभावित हो रहा है, चुनाव प्रभावित हो जाएंगे इससे सात साल के बच्चे को। जब मीडिया में मामला आया तब एसएसपी महोदय जो तत्कालीन थे, उन्होंने संज्ञान लिया और वहाँ के एसएचओ को बर्खास्त किया था सात साल के बच्चे से।
चलिए एक कॉल जी राजीव जी एक कॉलर है हमारे साथ, उसकी प्रतिक्रिया जान ले, जान लेते हैं। नमस्कार, कहिए क्या कहना है आपको? जी।
कह रहा था कि आप तो TV में इतनी दिलेरी से ये चीजें दिखा रहे हैं, एक अकेली लड़की दरवाजे में नॉक कर रही है, उसके साथ कोई भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान के अंदर इतनी एनजीओज हैं जो लेडीज को प्रोटेक्ट करने के लिए बनी हुई हैं, क्या इनके साथ कोई भी नहीं खड़ा हो सकता क्या?
हम्म। हम्म। बिल्कुल, सवाल यही है, इसी सवाल को हम उठा रहे हैं कि आखिर कोई भी संस्था, तमाम महिला आयोग, कोई भी इन महिला का साथ देने के लिए आखिर सामने क्यों नहीं आ रहा है?
क्यों नहीं आ रही है?
SudarshanNews की तरफ से लगातार उन्हें कॉल भी की जा रही है, कोई हमारा फोन सुनने को तक को तैयार नहीं है।
बिल्कुल।
क्यों वो तमाम संस्थाएं पीछे हट रही हैं?
हाँ, तो फिर क्या, फिर आप का, कानून को दोष क्यों देते हैं ये लोग?
हम इसी सवाल जी
अगर आप सोशली कुछ नहीं कर सकते ये लोग, तो फायदा क्या है इन्हें एनजीओ चलाने का?
बिल्कुल यही सवाल सुदर्शन न्यूज उठा रहा है। अगर यह हाई प्रोफाइल केस होता तो तमाम संस्थाएं अब तक खुद सामने आकर इस पर प्रतिक्रियाएं दे देती। तमाम वो संस्थाएं जो महिलाओं के सशक्तिकरण की बात करती हैं, महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात करती हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है।
नहीं, Sudarshan TV इसके लिए बधाई का पात्र है कि उन्होंने ये मुद्दा उठाया और अकेली लड़की को बार बार TV पे दिखा रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात दिखाई है आपने।
जी धन्यवाद। अब जाहिर है अब पूरा मसला जो है ममता के लिए इंसाफ दिलाने का हो गया है। सुदर्शन न्यूज लगातार उन तमाम अधिकारियों से, वहां के डीएम से संपर्क साधने की कोशिश कर रहा है। हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो हम तक अपनी राय पहुंचाएं और हम आप लोगों से ये अपील करते हैं कि जो वहां पर अधिकारी हैं आप उनसे संपर्क कर इस बाबत जवाब मांग सकते हैं। ये आपका अधिकार है कि आखिर ममता के साथ इस तरीके का व्यवहार क्यों किया जा रहा है। आप लोग उनके सामने यह सवाल रख सकते हैं कि आखिर ममता के साथ न्याय ये क्यों नहीं उन्हें दिलवाया जा रहा है। वीके सिंह जो सांसद हैं वहां से, आप उनसे सवाल कर सकते हैं कि आखिर ममता को इंसाफ क्यों नहीं मिल रहा है। एक महिला जो अपने बच्चे के लिए इंसाफ मांग रही है, अपने लिए इंसाफ मांग रही है, अपने बच्चे के भविष्य के लिए वो कुछ भी करने को तैयार है, लेकिन वो तमाम लोग जो इस बात का दम भरते हैं कि वो महिलाओं के लिए काम करते हैं, महिला के सशक्तिकरण के लिए काम करते हैं। अब आखिर वो कहाँ हैं? उन लोगों से जवाब मांगिए। हम आपसे आह्वान कर रहे हैं, अपनी राय हम तक पहुंचाइए और उन तमाम लोगों से सवाल कीजिए, वहां के डीएम से सवाल कीजिए, वहां के सांसदों से सवाल कीजिए कि आखिर ममता को इंसाफ कब मिलेगा। एक ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौटते हैं। तो ममता को इंसाफ दिलाने के लिए लगातार सुदर्शन न्यूज की मुहिम चल रही है। आप लोग हमारी इस मुहिम से जुड़ सकते हैं, हमें कॉल कीजिए, अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचाइए। क्या मानना है आपका कि आखिर पुलिस का ये ममता के लिए रवैया, उसे जेल भेज देना, इंसाफ मांगने के बजाय उसे जेल की हवा खिलाना, क्या ये पुलिस का रवैया सही है ममता के लिए? कैसे मिलेगा ममता को इंसाफ? हम तक आप अपनी राय पहुंचा सकते हैं। लगातार हमारे नंबर TV स्क्रीन पर चल रहे हैं और हमसे हम आपसे आह्वान करते हैं कि वहां के एसएसपी, वहां के डीएम, वहां के सांसद को फोन कीजिए, उनसे जवाब तलब कीजिए, आखिर ममता के साथ पुलिस का ये रवैया कितना ठीक है, क्यों कर रही है पुलिस ममता के साथ। एक कॉलर है हमारे साथ, उनकी प्रतिक्रिया जानते हैं। नमस्कार, कहिए आपको क्या कहना है? जी कहिए।
हाँ हाँ आवाज़ तो आने दे।
जी बोलिए।
हाँ सर, मैं कैस मोहम्मद अंसारी बेंगलोर से बात कर रहा हूँ।
जी।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो अंग्रेज़ सरकार है ये क्या कर रही है? सबसे पहले तो इनको पुलिस उनके घर पे पुलिस भेजना चाहिए, उसके बाद पति को उसे गिरफ्तार करवाना चाहिए, ना कि उसके माँ बाप को। पति को पहले गिरफ्तार करो क्योंकि शादी उसके साथ हुई है।
जी धन्यवाद।
हाँ।
सवाल यही है कि आखिर राज्य सरकार क्या कर रही है? क्यों वो नुमाइंदे जो लगातार इस बात की पैरवी करते हैं, महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, उनकी सुरक्षा की बात करते हैं, तमाम वो सरकार के नुमाइंदे कहाँ हैं? कहाँ है राज्य सरकार? कहाँ है अखिलेश यादव जो लगातार आज अपने जन्मदिन में व्यस्त थे? कहाँ गए वो तमाम लोग जो ममता को इंसाफ दिलवा सकते हैं लेकिन दिलवाना नहीं चाहते? क्या वो मंशा खत्म हो गई है? क्या इंसाफ दिलाने की वो ललक जिसकी बात लगातार मीडिया में आकर कही जाती है, क्या वो खत्म हो गई है? कहां चली गई है वो इंसानियत जो ममता को इस वक्त चाहिए? न्याय चाहिए ममता को। एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे जानते हैं। नमस्कार, कहिए आपको क्या कहना है?
हेलो, मैं पूना के महाराष्ट्र से महाराष्ट्र के पूना से जेठमल बोल रहा हूँ।
जी बोलिए। जी जेठमल जी बोलिए।
पहले तो आपको धन्यवाद देता हूँ कि आप ये न्यूज़ दिखा रहे हैं और उसको इंसाफ दिलाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
दूसरी रिक्वेस्ट है उन महिला संस्थाओं से जो कि महिलाओं के लिए इतना करती है, उनसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि उसकी मदद के लिए कुछ करे।
और खासकर मोदी सरकार से रिक्वेस्ट है, वो महिलाओं के ही बल पे इलेक्शन जीत के आई है। अगर वो ये न्यूज़ चैनल देख रही है या उन्हें मैसेज मिल रहा है तो वो उसको इंसाफ दिलाए इस बात के लिए।
जी धन्यवाद। हम भी यही कह रहे हैं, सुदर्शन न्यूज की तरफ से लगातार हम यही मांग कर रहे हैं, वो तमाम संस्थाएँ जो महिलाओं के सशक्तिकरण की बात करती है, सुरक्षा की बात करती हैं, वो तमाम संगठन आगे आए, इस महिला की मदद करें, ममता की मदद करें, उसे न्याय दिलवाएं। लेकिन तमाम वो संस्थाएँ ना जाने क्यों आगे नहीं आ रही हैं, ममता को इंसाफ नहीं दिया जा रहा है। एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे जानते हैं। नमस्कार, क्या कहना है आपको?
जी, मैं गुड़गांव से अंजू सैनी बोल रही हूँ।
जी।
जो ममता के ससुराल वाले हैं इनको जेल में कर देना चाहिए और अच्छी तरह से इनकी पिटाई होनी चाहिए और ममता जी को प्रॉपर्टी दिला देनी चाहिए जिससे वो अपना जीवन सुखी से व्यतीत कर सकें। उनको भी दिखा देना चाहिए कि महिला में कितनी ताकत होती है।
जी धन्यवाद। सवाल यही है कि क्या ममता को इतना भी हक नहीं है कि वो अपने बच्चे के लिए दो जून की रोटी जुटा पाए? क्या उसे इतना भी हक नहीं है कि उसके परिवार वाले उसे दो वक्त की रोटी दे दें? जब तक उसका केस चल रहा है क्या तब तक उसे घर में शरण नहीं दी जा सकती है? वो सिर्फ अपने बच्चे के लिए जगह चाहती है, वो अपने बच्चे के भविष्य के लिए तमाम उन दुख और तकलीफों को नजरअंदाज कर देना चाहती है जो उसके सामने आ सकती है। वो सिर्फ अपने परिवार के साथ रहना चाहती है, उस घर में रहना चाहती है जहां उसके बच्चे का भविष्य बन सके। मनु लखोत्रा हमारी इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टर हमारे साथ लगातार बनी हुई है। मनु, पूरे इस मामले में दो दिन से हम लगातार आगे बढ़ रहे हैं, लगातार इस मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं, आप लगातार प्रतिक्रियाएं भी सुन रही हैं। आप जब कल वहां पहुंची या आपको जब आपने इसका संज्ञान लिया, जब वो अस्पताल में महिला भर्ती थी, क्या उसके बाद क्या कुछ हुआ? क्या जो पुलिस है बिल्कुल पूरी तरीके से आंखें मूंद चुकी है ममता की तरफ से? मनु, आपको मेरी आवाज आ रही है? चलिए मनु के पास चलेंगे, एक दोबारा संपर्क करेंगे उनसे। लेकिन सवाल यही है कि आखिर पुलिस इस तरीके का रवैया ममता के खिलाफ क्यों आजमा रही है? आप अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, हम लगातार आह्वान कर रहे हैं, अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचाइए। नंबर लगातार TV स्क्रीन पर चल रहा है और हम आपसे यह भी कहना चाहते हैं कि इस मुहिम में आप हमारा साथ दीजिए, ममता का साथ दीजिए, उसे न्याय दिलवाइए। वहां के डीएम, एसएसपी, वहां के सांसद से पूछिए कि आखिर पुलिस का यह रवैया कितना उचित है ममता के लिए, उसके बच्चे के लिए जो बार-बार सिर्फ न्याय मांग रही है। एक और कॉलर हमारे साथ है, उनसे जानते हैं कि आखिर पुलिस का यह रवैया ममता के लिए कितना सही है। नमस्कार, क्या कहना है आपको?
हाँ, मैं एमपीएस कसाना दिल्ली से बोल रहा हूँ।
जी।
सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देता हूँ कि आपने एक ऐसी अबला महिला की एक साथ देने का आपने एक जो एक सराहनीय काम किया है।
जी शुक्रिया।
दूसरा मैं ये कहना चाहता हूँ कि लॉ एंड ऑर्डर का हवाला देकर के एक एसडीएम एक बेचारी अकेली महिला को उसको अंदर कर देता है। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तब पैदा होती है जब उपद्रवी वहां पे खड़े हो, जब वहां पे दस बीस पचास लोगों का झुंड वहां पे हो। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि उसको किसी तरह से भी उस लड़की को अंदर नहीं भेजा जा सकता था। ये इन्होंने बिल्कुल अनैतिक और गैर कानूनी काम किया है। इनको तुरंत इस महिला को रिलीज करना चाहिए और जो भी हमारी संस्था है, महिला आयोग है, मानव अधिकार आयोग है, उनको तुरंत इस पर डिसीजन लेना चाहिए।
जी शुक्रिया। सवाल यही है, जिस तरीके से लोगों की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं कि आखिर तमाम जो संगठन है उनकी मदद करने को क्यों तैयार नहीं है, क्यों पुलिस के जो अधिकारी हैं इस तरीके का रवैया कर रहे हैं। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि हमने तो जेल भेज दिया है, अगर कोई जमानत कराता है तो ठीक है, वरना इस महिला को उसके बच्चे के साथ जेल भेज दिया ही गया है। महिला को और उसका बच्चा इस वक्त जेल में है। हम जानना चाहते हैं आखिर कितने लोग इस महिला की जमानत के लिए आगे आ सकते हैं, कौन-कौन वो लोग हैं जो उनकी मदद करना चाहते हैं। सुदर्शन न्यूज लगातार इस मुहिम को आगे बढ़ा रहा है। हम चाहते हैं आप इस मुहिम में, इस मुहिम का हिस्सा बने, हमारे साथ जुड़ें और ममता को न्याय दिलाने में हमारी मदद करें। एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे जानते हैं वो क्या कुछ कहना चाहते हैं। नमस्कार जी, कहिए क्या कहना है आपको?
हेलो।
जी बोलिए।
जी मैं जी मैं वेद प्रकाश बोल रहा हूँ फरीदाबाद से।
जी वेद प्रकाश जी।
हाँ जी जो इस हेलो।
जी बोलिए।
जी मैं वेद प्रकाश बोल रहा हूँ फरीदाबाद से।
जी वेद प्रकाश जी बोलिए।
जी ये जो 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 भी ये संस्था होती है इसको मतलब उसमें कंप्लेंट करनी चाहिए और सबसे पहले पुलिस को इन्फॉर्म करनी चाहिए, इनको पुलिस को पकड़ना चाहिए और इसको अंदर डालना चाहिए क्योंकि भारतीय नारी है, इनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए।
वेद प्रकाश जी, तमाम वो संस्थाएं, तमाम वो दर, तमाम वो अधिकारी जो इस महिला की मदद कर सकते हैं, उन तमाम जगहों पर ममता ने मदद की गुहार लगाई है, लेकिन पुलिस मदद करने से तो दूर उसे जेल पहुंचा चुकी है। आरोप क्या लगाया गया है? लॉ एंड ऑर्डर जो है महिला खराब कर रही थी, अपने घर वालों के घर के बाहर बैठकर, ससुराल के बाहर बैठकर वो जगह मांग रही थी, तो लॉ एंड ऑर्डर खराब हो गया। आरोप लगाया गया है कि वो वहां पर पत्थर बरसा रही थी। हालांकि सवाल यह है कि महिला ने इससे पहले ही इस बात का जिक्र सुदर्शन न्यूज से बातचीत में कर दिया था कि जो पुलिस है उसे जेल पहुंचा सकती है। लगातार उसके जो घर वाले हैं पुलिस के संपर्क में हैं, लगातार उसके खिलाफ साजिश की जा रही है। एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे जानते हैं वो क्या कहना चाहते हैं। नमस्कार, क्या कहना है आपको?
हेलो।
जी बोलिए।
हाँ मैं एम एल रमन बोल रहा हूँ लखनऊ से।
जी ल...
लखनऊ से। हेलो।
जी बोलिए।
हाँ जो आपके न्यूज़ में जो दिखाया जा रहा है ममता जी के संबंध में,
जी।
तो ऐसे लोगों के मैं सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ।
जी।
और ऐसे लोगों को तुरंत जेल में और सभी मैं पूरे देशवासियों से अपील कर रहा हूँ, सब लोग ऐसे में खड़े हो जाएं ममता के साथ।
जी शुक्रिया। सवाल यही है जो सुदर्शन न्यूज उठा रहा है, हमारे तमाम कॉलर्स भी यही कह रहे हैं कि उन घर वालों को जो इस तरीके का जुल्म ममता के साथ कर रहे हैं उन्हें जेल भेज देना चाहिए। ममता उन्हें जेल भिजवाना नहीं चाहती है, वो सिर्फ इतना चाहती है कि उसे इंसाफ मिले, उसके बच्चे को रहने के लिए छत मिले, उसे उस घर में एक कोना मिले जहां उसके बच्चे का भविष्य संवर सके। वो किसी को जेल पहुंचाना नहीं चाहती है, लेकिन इसके उलट उसके घर वालों ने पुलिस के साथ मिलकर उसे जेल भिजवा दिया है। एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे जानते हैं वो क्या कहना चाहते हैं। नमस्कार जी, कहिए क्या कहना है आपको?
नमस्कार जी, मैं ममता के बारे में ही नहीं, आप जितने भी संवेदनशील मुद्दे उठाते हो उसका साहसिक कार्य आप करते हो सर हमेशा।
जी जी, शुक्रिया।
Bindas बोलो चाहे वैसे हो, ममता नहीं अनेकों हजारों महिलाओं को आप इंसान इंसाफ दिला चुके, इसके लिए धन्यवाद। मात्र राधेश्याम बिहार में जब ममता का जिक्र आप ये चला रहे हो, दो किलोमीटर दूर राज्य मंत्री आशु मलिक रहते हैं, दो किलोमीटर दूर, और ये इंसाफ दिला रहे।
जी। जी।
सरकार सत्ता में बने हुए जो मंत्री हैं वो मात्र दो किलोमीटर दूर हैं
जी।
इस इस कॉलोनी से। उसके बाद ये इंसाफ मिला। और सर इसी के बीच में मैं कहता हूँ, एक लड़की एक लड़की ऑल India में सेकंड रैंक पे आई, जो आज तक कोई उसको धन्यवाद देने भी नहीं आया इसी और शक्ति में सर।
जी।
और दसवां नंबर है उसका आईआईटी में सर, आईआईटी में।
जी। जी।
ये ये है संवेदनशील यहाँ का प्रशासन, यहाँ का वो और मंत्री और विधायक।
जी, शुक्रिया। जी, हम यही कह रहे हैं कि लगातार जो चीजें यहाँ पर पुलिस कर रही है ममता के साथ, क्या वो उचित है? हम लगातार नंबर चला रहे हैं, आप अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। हमने बाकायदा एसएसपी का नंबर भी TV स्क्रीन पर रखा है, आप उन्हें कॉल करके पूछ सकते हैं आखिर क्यों ममता के साथ ऐसा किया जा रहा है। सवाल यही है, और ममता को इंसाफ किस तरीके से मिलेगा। एक और कॉलर हमारे साथ, उनसे जानते हैं आखिर वो क्या कहना चाहते हैं। नमस्कार, क्या कहना चाहते हैं आप?
करते हैं, आप बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। ममता जी के लिए हमारे दिल में हमदर्दी है, न केवल ममता जी के, पूरे देश में पुलिस का यही रवैया है। और मैं आपको बताऊं, पुलिस से मेरे को, मैं एक पीएचडी इंसान हूं, मेरे को पागल खाना डाल दिया, इससे ज्यादा और क्या हो सकता है? तो विलेजर्स के साथ क्या होता है, अनपढ़ों के साथ। I am fully with Sudarshan TV.
बिल्कुल, शुक्रिया। सवाल यही है कि लगातार वो संस्थाएं क्या कर रही हैं। सुदर्शन न्यूज लगातार इस मुहिम को आगे बढ़ा रहा है। हम चाहते हैं आप इस मुहिम के साथ जुड़े, अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचाएं। हम लगातार एसएसपी का नंबर और डीएम, साथ ही साथ वहां के सांसद तक आपकी बात पहुंचाना चाहते हैं। आप उन्हें कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि आखिर ममता के साथ इस तरीके की कार्रवाई क्यों की जा रही है, क्यों न्याय ममता को नहीं दिया जा रहा है। ममता सिर्फ लगातार न्याय की गुहार कर रही है उन तमाम संस्थाओं से जो समाज की ठेकेदार बनती हैं, महिलाओं की सुरक्षा की जिम्मेदारी लेने की बात करती हैं। बाकायदा राजीव शर्मा जी लगातार हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। उन्होंने मानवाधिकार आयोग में इस बाबत कंप्लेन भी दर्ज कराई थी और हम मानवाधिकार आयोग से भी ये जानना चाहते हैं कितनी जल्द वो ममता को यहां पर इंसाफ दिलवाएंगे। राजीव जी, आपने जिस वक्त ये आयोग में कंप्लेन दर्ज कराई है, किस तरीके का आश्वासन आपको दिया गया?
कल जैसे ही मुझे सुबह सूचना मिली थी, परसों शाम सूचना मिली थी, कल मीडिया के माध्यम से सूचना मिली, मैं तत्काल जो है एक बजे राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग में पहुंचा, संबंधित अधिकारी है पूरे प्रकरण से अवगत कराया और उन्होंने कहा कि हम तत्काल से तत्काल, और जो वहाँ के असिस्टेंट सब रजिस्ट्रार हैं उन्होंने तत्काल जो है उस पर अर्जेंट मैटर लिख करके मुकदमा दर्ज कराने के आदेश दिए हैं कि संबंधित अथॉरिटियों से जवाब मांगा जाए आखिर ये हो क्या रहा है।
जी। हम्म। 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 जी।
और एक सप्ताह के अंदर जो है इसमें जो भी संबंधित अथॉरिटी है, जो भी माननीय आयोग आदेश करेंगे, उसका जो भी ऑर्डर आएगा उसकी कॉपी आपको आ, आ जाएगी। और मैं ये है कि मैं अपील करना चाहता हूँ, न्यायपालिका पर टिप्पणी तो नहीं करूँगा, अपील मैं करना चाहता हूँ कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के जो भी माननीय न्यायाधीश महोदय हैं और उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय के जो माननीय न्यायाधीश महोदय हैं, उनको मीडिया में आई रिपोर्टों पे और इस तरह की घटनाओं पर स्वतः संज्ञान लेने का आरोप है।
संज्ञान लेना चाहिए और ममता को यहाँ पर इंसाफ दिया जाना चाहिए।
तो मैं मैं उनसे अपील करता हूं कि अगर जितने भी माननीय न्यायाधीश महोदय इस मामले को देख रहे होंगे, वो अपने स्तर से इस पर संज्ञान ले, इस लड़की को न्याय मिले, मेरी अपील है।
हम्म। हम्म।
और मैं सरकार के नुमाइंदों से, खासतौर पर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से भी ये सवाल करना चाहता हूं कि मात्र 20 किलोमीटर दूर नहीं है गाजियाबाद और ये पूरा मामला कल से चला, आखिर उन्होंने प्रधानमंत्री कार्यालय ने या उनके पीए ने या उन्होंने खुद या उनकी माननीय मंत्री हैं महिला एवं बाल विकास मंत्री मेनका Gandhi जी, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं ममता शर्मा जी, अभी तक इतनी देर के बावजूद भी मीडिया में प्रकाशित खबरों के बाद भी क्या संज्ञान लिया, आखिर क्यों नहीं लेना चाह रहे हैं, आखिर मुद्दा क्या है, क्या क्यों नहीं लेना चाह रहे?
ठीक है। हम्म। जी ठीक है। हम्म। बिल्कुल, हम यही बात सामने रखना चाहते हैं। आखिर वो तमाम संस्थाएं जो लगातार महिलाओं के सशक्तिकरण की सुरक्षा करने की बात करती हैं, आखिर वो कहाँ हैं? हम सिर्फ अपील करना चाहते हैं तमाम लोगों से, आगे आइए और ममता को न्याय दिलवाने में मदद कीजिए। हम उन तमाम संस्थाओं से सिर्फ एक अपील यही करना चाहते हैं कि ममता को न्याय मिले, उसके बच्चे को न्याय मिले, और सिर्फ ममता यही चाहती है कि उसे उसके परिवार वालों के साथ रहने दिया जाए, उसके परिवार वाले उसे शरण दे, उसके बच्चे के भविष्य का सवाल है। और तमाम देशवासियों से हम यही अपील करना चाहते हैं कि ममता के लिए न्याय दिलवाने में हमारी मदद करें और तमाम उन संस्थाओं से हमारी अपील है कि ममता को कम से कम न्याय मिले। अब तमाम उन संस्थाओं पर यह सवाल है कि वो उन्हें न्याय दिलवाते हैं या नहीं। इसके साथ इस पेशकश में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए सुदर्शन न्यूज़। जय हिंद।